नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। bihar में लगातार चुनावी शंखनाद जारी है, चुनावी महासंग्राम जारी है और इस महासंग्राम के बीच bihar में घूमकर हर एक राजनीतिक दल के नेता चुनावी प्रचार प्रसार कर रहे हैं, क्योंकि अब सिर्फ और सिर्फ आखिरी और अंतिम चरण का मतदान जो है वो शेष है, जिसको लेकर हर एक नेता, हर एक पार्टी के नेता bihar में घूमकर चुनावी प्रचार कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि इस कड़ी में bihar आए थे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिन्होंने bihar के सहरसा में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। साथ ही साथ pm modi ने अपने संबोधन में bihar के मतदाताओं से अपील की है कि एनडीए के पक्ष में मतदान करें, क्योंकि bihar को उज्जवल भविष्य की जरूरत है। साथ ही साथ pm modi ने अपने संबोधन में विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने tejaswi yadav पर निशाना साधा, राहुल गांधी पर निशाना साधा। साथ ही साथ pm modi ने bihar के मतदाताओं से अपील की है कि जिस तरीके से भगवान श्री कृष्ण ने सिर्फ एक उंगली पर पूरे गोवर्धन को उठा लिया था, उसी तरह आपके एक वोट से bihar में सरकार, उज्जवल सरकार बन सकती है, सरकार का उज्जवल भविष्य भी तय किया जा सकता है। साथ ही साथ pm modi ने मतदाताओं से अपील की है कि अपने मत का प्रयोग जरूर करें। और किस अंदाज में bihar के मतदाताओं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपील किया है, आप इस वीडियो में देखिए।
ये बदलाव लाने के लिए bihar के लोगों की जितनी प्रशंसा की जाए, जितना उनका गौरव गान किया जाए, उतनी कम है भाइयों। साथियों, मैं आज bihar के युवा साथियों से, बेटे बेटियों से विशेष तौर पर कहूंगा कि आपका एक वोट, आपके एक वोट की ताकत कम मत आंकना। जिस प्रकार से श्री कृष्ण उंगली पर गोवर्धन को उठाए थे, एक उंगली, और जिस प्रकार से ग्वालों ने समर्थन किया था, वैसे ही आपकी उंगली पर लोकतंत्र के सौभाग्य का जो चिन्ह लगने वाला है, मतदान आप जो करने वाले हैं, आपके एक एक वोट की ताकत है जो बिहार के उज्जवल भविष्य की गारंटी है।
तो सुना आपने किस तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंच से कह रहे हैं कि एक वोट भी आपका जाया ना जाए और आपके एक वोट से बिहार का उज्जवल भविष्य तय किया जा सकता है, तो एनडीए के पक्ष में ही समर्थन दें, एनडीए के पक्ष में वोट करें। अब बिहार की जनता को यह डिसाइड करना है कि वो वोट किसे देगी। अब बिहार की जनता को चुनना है कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी। अभी आने वाला वक्त बताएगा, आने वाला 10 नवंबर बताएगा कि बिहार में आखिर सरकार किसकी बनेगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS. धन्यवाद।